नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में MP GK का एक नया टॉपिक आपके सामने लेकर आए हैं और इसको जो है आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे वह है मध्य प्रदेश का पुनर्गठन तथा मध्य प्रदेश के जिले एवं संभाग। तो इस टॉपिक से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस बन सकते हैं उसको जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के फॉर्मेट में आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, साथ ही इसी प्रकार के वीडियो डेली पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। साथ ही अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको हमारा NISHCHAY EXAM App जो है इसको डाउनलोड करना होगा और इसको आप प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ से आप पीडीएफ ले सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और पहला क्वेश्चन जो कि आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा इसको हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो आज के इस वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है कि भोपाल रियासत को भारत संघ में कब शामिल किया गया था। चार ऑप्शन है उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ उनचास या उन्नीस सौ छप्पन। तो ऑप्शन सी जो है आपका इसका राइट आंसर बनता है, यानी कि सन उन्नीस सौ उनचास को भोपाल रियासत को भारत संघ में आपका जो है शामिल किया गया था। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात मध्य प्रदेश की सभी रियासतों का भारतीय गणराज्य संघ में जो है आपका विलीकरण विलीनीकरण हुआ था। भारत संघ भोपाल में रियासत भारत संघ में भोपाल रियासत को जो है आपका एक जून उन्नीस सौ उनचास को जो है इसको शामिल किया गया। तो भारत संघ में यह कब शामिल हुआ था? तो एक जून उन्नीस सौ उनचास को जो है यह आपका शामिल हुआ था। तो यह थी इससे जुड़ी जानकारी। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है वर्तमान मध्य प्रदेश के उत्तरी जिले जिसके अंतर्गत आपके मुरैना, श्योपुर, भिंड, शिवपुरी यह जिले आते हैं, इनको जो है ब्रिटिश भारत में क्या कहा जाता था या ब्रिटिश भारत में ये आपके क्या कहलाते थे। चार ऑप्शन है प्रिंसली स्टेट, रजवाड़े, देसी रियासतें या उपरोक्त सभी। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी नामों से जो है इनको ब्रिटिश भारत में आपका जाना जाता था। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। वर्तमान मध्य प्रदेश के उत्तरी जिले ब्रिटिश भारत में प्रिंसली स्टेट्स, स्टेट्स, रजवाड़े या देसी रियासतें कहलाते थे और इनका प्रशासन अंग्रेजों के अधीनस्थ राजाओं के हाथों में था। देखिए अंग्रेजों के अधीन जो राजाएं थे उनके हाथों में जो है यहाँ का प्रशासन था। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश की स्थापना किस तारीख को की गई थी। चार ऑप्शन है एक नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, एक सितंबर उन्नीस सौ सत्तावन या एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश का जो है आपका गठन किया गया था या इसकी स्थापना की गई थी।
पूर्व में मध्य प्रदेश जो है आपका तीन स्टेट्स स्टेट्स में बटा था या तीन भागों में बटा था, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी में, जिसे उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर नवीन मध्य प्रदेश के रूप में आपका गठित किया गया और इस पुनर्गठित मध्य प्रदेश की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को आपकी की गई थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा देखते हैं कि पुनर्गठन से पूर्व भोपाल राज्य क्या था। चार ऑप्शन है, ए स्टेट का भाग, बी स्टेट का भाग, सी स्टेट का भाग या एक पृथक स्टेट। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है ऑप्शन सी, सी स्टेट का जो है आपका भाग था पुनर्गठन से पहले भोपाल। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्रता के बाद मध्य प्रदेश तीन स्टेटों में आपका विभाजित था, क्रमशः स्टेट एक, स्टेट ए, स्टेट बी और स्टेट सी में। इन इनमें जो है भोपाल राज्य जो है आपका पार्ट है सी या स्टेट सी का जो है आपका एक भाग था। आपकी जानकारी के लिए यहाँ पर बता दें कि जो पार्ट ए था इसकी राजधानी नागपुर थी, पार्ट बी की दो राजधानियाँ थी, पहली थी इंदौर, दूसरी थी आपकी ग्वालियर। वहीं पार्ट सी की बात करें तो इसकी जो राजधानी आपकी रीवा थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि महाकौशल क्षेत्र किस स्टेट में शामिल था। चार ऑप्शन है, state A, state B, state C या स्वयं एक स्टेट था। तो महाकौशल वाला क्षेत्र कौन सा आता है? तो वर्तमान में जो आपका जबलपुर वाला क्षेत्र है इसको महाकौशल क्षेत्र कहा जाता है और महाकौशल की राजधानी आपका जबलपुर रह चुका है। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है स्टेट ए, जो स्टेट ए के अंतर्गत जो है आपका महाकौशल वाला क्षेत्र आता था। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद बने तीन स्टेटों में शामिल क्षेत्रों में महाकौशल एक मुख्य क्षेत्र था जिसे स्टेट ए में सम्मिलित आपका किया गया था। महाकौशल क्षेत्र की राजधानी जबलपुर को आपका यहाँ पर बनाया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि पुनर्गठन के समय ली गई सिरोंज तहसील किसका हिस्सा बने। यहाँ पर पुनर्गठन का अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश का पुनर्गठन कब हुआ था तो पहली बात उन्नीस सौ छप्पन में। तो उन्नीस सौ छप्पन में जब मध्य प्रदेश का गठन हुआ था उस समय की यहाँ पर बात हो रही है कि जो सिरोंज जो कि राजस्थान राज्य तत्कालीन राजस्थान की जो है आपकी एक तहसील हुआ करते थे, इसको जो है राजस्थान से लेकर मध्य प्रदेश के किस जिले में का जो है इसको हिस्सा बनाया गया। तो मध्य प्रदेश का एक जिला है जिसका नाम है विदिशा, उसका जो है इसको एक हिस्सा बनाया गया था। यानी कि पुनर्गठन के समय ली गई आपकी सिरोंज तहसील जो है विदिशा जिले का हिस्सा यहाँ पर बनी है। साथ ही यहाँ पर देखिए पुनर्गठन हुआ था तब यहाँ पर कुछ और संशोधन किए गए थे या कुछ और ऐसे हिस्से जो कि दूसरे राज्यों को दे दिए गए थे और दूसरे राज्यों के कुछ हिस्से जो है हमारे मध्य प्रदेश में शामिल कर लिए गए थे। तो उनसे जुड़ी जानकारी भी यहाँ पर आपको बता देते हैं कि उन्नीस सौ तिरपन के फजल आयोग या जिसे राज्य पुनर्गठन आयोग के नाम से भी आपका जाना जाता है की सिफारिश पर पुनर्गठित मध्य प्रदेश में राजस्थान के कोटा जिले की सिरोंज तहसील को मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में आपका सम्मिलित किया गया, जबकि मंदसौर जिले की भानपुरा तहसील के सुनील टप्पा को राजस्थान के कोटा जिले में आपका सम्मिलित किया गया था। तो जो आपका पार्ट बी था उसमें सिर्फ यही दो चेंजेस हुए थे। तो यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन आया हुआ है। पार्ट सी में जो है कुछ भी चेंजेस नहीं हुआ था और पार्ट ए में यह चेंजेस हुआ था कि जो मराठी बाहुल्य क्षेत्र थे या मराठी भाषा जिन क्षेत्रों में अधिकतर बोली जाती थी उनको तत्कालीन बम्बई राज्य में जो आपका सम्मिलित कर दिया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश में छत्तीसगढ़ के पश्चात सॉरी मध्य प्रदेश में छत्तीसगढ़ के गठन के पश्चात कितने जिले रह गए थे। चार ऑप्शन है पैंतालीस, अड़तालीस, इकसठ या तिरालीस। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है पैंतालीस जिले छत्तीसगढ़ के गठन के पश्चात मध्य प्रदेश में कुल बच गए थे। यानी कि जब छत्तीसगढ़ का गठन हुआ सन 2000 में और 2000 में ये जो छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से अलग होकर एक नया राज्य छत्तीसगढ़ बनाया गया, तब जो है उस समय मध्य प्रदेश में कितने जिले आपके बच गए थे? पैंतालीस जिले बच गए थे। अगर आपसे आपसे पूछ लिया जाए कि जब छत्तीसगढ़ का गठन नहीं हुआ था उसके पहले यानी कि एक नवंबर 2000 के पहले मध्य प्रदेश में कुल जिलों की संख्या कितनी थी, तो वह आपके यहाँ पर इकसठ आ जाएगा। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी हुई कुछ और जानकारी। अविभाजित मध्य प्रदेश में आपके इकसठ जिले थे। तो देखिए यहाँ से भी क्वेश्चन आता है कि अविभाजित मध्य प्रदेश यानी कि जब छत्तीसगढ़ का जो है आपका गठन नहीं हुआ था तब मध्य प्रदेश में जिलों की संख्या आपकी सिक्सटी वन थी। वहीं एक नवंबर 2000 को जो है छत्तीसगढ़ राज्य के गठन के पश्चात 16 जिले जो है इसमें चले जाने से वापस मध्य प्रदेश में जो है आपके पैंतालीस जिले शेष बस बच गए थे। और अगर पूछा जाए कि वर्तमान में मध्य प्रदेश के जिलों की संख्या कितनी है तो वह आपकी बावन है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए, वर्तमान में मध्य प्रदेश में जिलों की संख्या कितनी है, क्वेश्चन यहीं पर आ गया है, तो यह है आपके बावन जिले हैं। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि जो बावनवा जिला है मध्य प्रदेश का कौन सा है, तो यह है आपका निवाड़ी जिला और इसका गठन एक अक्टूबर 2018 को आपका किया गया था। और इसी क्रम में अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश का इक्यावनवा जिला कौन सा है, तो यह है आपका आगर मालवा जिला, जो कि शाजापुर से अलग होकर सोलह अगस्त दो हज़ार तेरह को जो है इसको बनाया गया था। निवाड़ी जो है आपका टीकमगढ़ जिले से अलग होकर बना है और किस संभाग के अंतर्गत आता है, तो आपका सागर संभाग के अंतर्गत आता है। वहीं मध्य प्रदेश का पचासवां जिला आगर मालवा जो कि शाजापुर से अलग करके बनाया गया था, किस संभाग के अंतर्गत आता है, तो आपका उज्जैन संभाग के अंतर्गत आता है। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन के निम्नलिखित में से कौन सा नगर जिला मुख्यालय नहीं है। चार ऑप्शन है कटनी, कवर्धा, इटारसी या सीहोर। तो जो तीन ऑप्शन है यहाँ पर उनमें से एक जो है हमें अलग छांटना है और इसका जो सही जवाब बनता है वो बनता है इटारसी। यानी कि बचे हुए तीन ऑप्शन कटनी, कवर्धा और सीहोर जो है आपके जिला मुख्यालय है, जबकि इटारसी जो है आपका जिला मुख्यालय नहीं है। बात करें इटारसी की कि यह जो है मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है, तो मध्य प्रदेश का एक जिला है होशंगाबाद जिला, वहां पर जो है आपका इटारसी बसा हुआ है। यह जो है मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन है आपका इटारसी, इटारसी जंक्शन। यहाँ से कई बार जो है क्वेश्चन आपका पूछा गया है, किंतु जो है यह जिला मुख्यालय नहीं है। वहीं सीहोर और कटनी मध्य प्रदेश के जिले हैं, लेकिन कवर्धा जो है आपका छत्तीसगढ़ का एक जिला है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं जो कि हमारा दसवें नंबर का है कि किन जिलों का समूह बुंदेलखंड क्षेत्र में आपका आता है। चार ऑप्शन है मंदसौर, राजगढ़, शिवपुरी, टीकमगढ़, दमोह या छतरपुर।
दुर्ग, रायपुर या राजनांदगांव, रीवा, शहडोल या सतना। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है बुंदेलखंड क्षेत्र के अंतर्गत आपके टीकमगढ़, दमोह और छतरपुर यह जो जिले हैं आपके बुंदेलखंड क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी के मध्य प्रदेश के प्राकृतिक भागों में से एक बुंदेलखंड का पठार है। यह ग्रेनाइट व निस की चट्टानों से आपका निर्मित है। इसके अंतर्गत आपके टीकमगढ़, दमोह, छतरपुर के अलावा दतिया, शिवपुरी जिले भी इसी के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश में वर्ष 2008 में नवनिर्मित जिलों में शामिल है। चार ऑप्शन है, अलीराजपुर, सिंगरौली या ए और बी दोनों या केवल ए। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, यानी कि अलीराजपुर और सिंगरौली इन दोनों का जो गठन है आपका वर्ष 2008 में किया गया था। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। तो वर्ष 2008 में दो नए जिले आपके गठित किए गए थे। पहला था आपका अलीराजपुर और दूसरा था सिंगरौली जिला। इन्हें मिलाकर प्रदेश में जिलों की संख्या आपकी 50 हो गई थी। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि जो अलीराजपुर जिला है किस जिले से अलग होकर बना, तो यह जो है झाबुआ जिले से अलग होकर बना था और तारीख थी इसकी सत्रह मई। सत्रह मई 2008 को अलीराजपुर जिला आपका झाबुआ से अलग होकर बना था। वहीं अगर यहाँ पर सिंगरौली की बात करें तो किस जिले से अलग होकर बना, तो यह आपका सीधी जिले से अलग होकर बना और तारीख थी आपकी 24 मई 2008। 24 मई 2008 को सिंगरौली जिला बना। वहीं 17 मई 2008 को जो है आपका अलीराजपुर जिला बनाया गया था। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश के गठन के समय कुल जिलों की संख्या कितनी थी। तो यहाँ पर मध्य प्रदेश का गठन आपका कब हुआ था, 1956 की यहाँ पर बात हो रही है। तो 1956 में जब मध्य प्रदेश का गठन हुआ तो यहाँ पर कुल जिलों की संख्या कितनी थी, तो इसका आपका ऑप्शन बी यानी कि 43 सही बनता है। यानी कि मध्य प्रदेश का जब 1956 में आपका गठन हुआ था तब मध्य प्रदेश में कुल जिलों की संख्या आपकी 43 थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, इससे जुड़ी कुछ जानकारी यहाँ पर आपको बता देते हैं। सबसे पहले 1 नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश का पुनर्गठन हुआ, तब राज्य में कुल जिलों की संख्या आपकी 43 थी। वहीं 1972 में भोपाल को जो है भोपाल और राजनांदगांव को जो है आपका जिला बनाया गया और जिलों की संख्या तब जो है आपकी 45 हो गई थी। तो यानी कि देखिए जब गठन हुआ था तब 1956 में यहाँ पर मध्य प्रदेश में जिलों की संख्या आपकी कितनी थी, तो 43 थी। लेकिन 1972 तक जाते हुए मध्य प्रदेश में जिलों की संख्या 45 हो गई, क्योंकि उन्नीस सौ बहत्तर में आपके दो जिले बनाए गए थे, एक बनाया गया था भोपाल और दूसरा बनाया गया था राजनांदगांव, जो कि वर्तमान के आपके छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। तो यहाँ से भी जो है आपके क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि निम्नलिखित समितियां जिलों के पुनर्गठन से संबंधित है। तो निम्नलिखित में से कौन सी समितियां जो है आपके जिलों के पुनर्गठन से संबंधित है, तो बी आर दुबे समिति और एम एस सिंहदेव समिति दोनों जो है आपके जो जिलों के पुनर्गठन से संबंधित समितियां है। आइए देख लेते हैं इनसे जुड़ी जानकारी। तो मध्य प्रदेश में 25 मई 1998 को बी आर दुबे समिति ने 16 जिले तथा जुलाई 1998 में एम एस सिंहदेव समिति ने छः नए जिले बनाने की अनुशंसा की थी, जिसके तहत मध्य प्रदेश में 16 नए जिले आपके बनाए गए थे। तो 1998 में जो है आपके मध्य प्रदेश में कितने जिले बने थे? तो 16 नए जिले बने थे। इनमें से जो 10 जिलों की अनुशंसा की थी वह की थी बी आर दुबे समिति ने, और छः जिलों की जो अनुशंसा की थी वह आपकी की, की गई थी सिंहदेव समिति की अनुशंसा पर। देखिए यहाँ पर कंफ्यूजन बना रहता है कि इनको कैसे याद रखें कि किस समिति ने कितने जिलों की जो है आपके अनुशंसा की थी। तो देखिए यहाँ पर आपको एक ट्रिक बता देता हूँ कि देखिए अगर आप सिंहदेव अगर इंग्लिश में लिखते हैं तो यह एस आई एन जो है आपका इसका पहला वर्ड आएगा। वहीं अगर आप सिक्स भी इंग्लिश में लिखते हैं तो एस से शुरू होगा और यहाँ पर सिंहदेव समिति है यह भी एस से शुरू हो रही है, यानी कि सिक्स जिलों के जो अनुशंसा है आपकी सिंहदेव समिति के द्वारा की गई थी। तो इस प्रकार का अगर कुछ क्लू भी अगर आपको एग्जाम में मिल जाता है तो आपका जो आंसर है वह यहाँ पर राइट बन जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? चार ऑप्शन है, अलीराजपुर, मुरैना, बुरहानपुर या सीधी। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है अलीराजपुर जिला जो है आपका मध्य प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला है। मध्य प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला आपका अलीराजपुर है। वहीं पूर्वी जिले की बात करें तो यह आपका सिंगरौली जिला है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश का उत्तरी जिला कौन सा है तो मुरैना जिला आपका मध्य प्रदेश का उत्तरी जिला है तथा बुरहानपुर जो है मध्य प्रदेश का आपका दक्षिणी जिला है। देखते हैं, देख लेते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन कि नवीन जिलों के गठन के बाद अब मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी कौन सा जिला कहलाएगा? चार ऑप्शन है, सिंगरौली, अलीराजपुर, सुहागपुर या सीधी। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है, वर्तमान जो सिंगरौली जिला है इसको मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पर एक जगह है आपकी बेड़न नामक जगह है, उसी के कारण जो है इसको जो है मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी कहा जाता है। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी वास्तव में आपकी जो बेड़न जगह है वह है, लेकिन चूंकि ये आपके सिंगरौली जिले में स्थित है इसलिए सिंगरौली को जो है मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी आपकी कहा जाता है, जो कि अब तक जो है सीधी जिले में था, लेकिन जब सिंगरौली का इससे अलग हो गया तो अब जो है आपका सिंगरौली जिले में आ गया है। लेकिन नया जिला सिंगरौली बन जाने से अब जो बेड़न है सिंगरौली में आएगा और साथ ही ऊर्जा राजधानी का खिताब भी आपका सिंगरौली को प्राप्त हो गया है। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन के भोपाल जिला आपका कब बना। चार ऑप्शन है, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, एक नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ अट्ठावन या छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर। तो इसका आपका जो ऑप्शन डी है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर राइट आंसर बनता है। वर्तमान मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल मध्य प्रदेश के गठन के समय से लेकर उन्नीस सौ बहत्तर तक जो है सीहोर जिले की एक तहसील हुआ करता था, जिसे 26 नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को जो है आपका जिला बनाया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए कि मध्य प्रदेश के विभाजन से मध्य प्रदेश को सर्वाधिक क्षति किस दृष्टि से हुई, यानी कि मध्य प्रदेश का जब 2000 में विभाजन हुआ और छत्तीसगढ़ इससे अलग होकर एक नया राज्य बना, तो उस समय जो है या अभी जो है मध्य प्रदेश कौन सी कमी या किस क्षेत्र में जो है सर्वाधिक मध्य प्रदेश को जो है क्षति हुई है, हानि हुई है। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है मध्य प्रदेश को आर्थिक क्षेत्र में या आर्थिक दृष्टि से जो है आपके सर्वाधिक यहाँ पर जो है हानि हुई है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। सन 2000 में मध्य प्रदेश राज्य का विभाजन कर छत्तीसगढ़ नामक एक नया राज्य बनाया गया था। इस विभाजन से मध्य प्रदेश को सभी क्षेत्र भौगोलिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, जनजातीय, आर्थिक क्षेत्र में क्षति पहुंची थी, लेकिन इनमें से सर्वाधिक क्षति आर्थिक रूप से कही जा सकती है, क्योंकि खनिज और वन का जो बहुमूल्य भाग था छत्तीसगढ़ में जाने से प्रदेश की जो आय थी उस पर आपका सीधा असर पड़ा है। तो इसलिए सामान्य तौर पर ऐसा कहा जा सकता है कि आर्थिक आर्थिक दृष्टि से जो है मध्य प्रदेश को ज़्यादा नुकसान हुआ था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि सन 1956 के राज्य के पुनर्गठन के द्वारा राज्य की सीमा में हुए परिवर्तनों के संबंध में असत्य कथनों को, कथन या कथनों को छाटी है। तो इसमें से जो असत्य कथन है हमें छाटना है। तो पहला यहाँ पर हमारा ऑप्शन है कि बुल्ढाना, अकोला, अमरावती, यवतमाल, वर्धा, नागपुर, भंडारा और चांदा जिले को तत्कालीन मुंबई राज्य में आपके चले गए थे। तो ये जो कथन है आपका बिल्कुल सही बनता है। वहीं यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है कि मंदसौर जिले के भानपुरा तहसील के सुनील टप्पा को छोड़कर पार्ट यहाँ पर जो है पार्ट सी नहीं, यहाँ पर पार्ट बी आएगा। तो देखिए मंदसौर जिले के भानपुरा तहसील के सुनील टप्पा को छोड़कर बाकी सबको जो है आपका पार्ट बी के अंतर्गत जो है आपका शामिल कर दिया गया है। वहीं अगला जो सी वाला ऑप्शन है कि राजस्थान के कोटा जिले के सिरोंज तहसील को मध्य प्रदेश के राजगढ़ जिले में जो है आप राजगढ़ जिले में जोड़ी गई। तो यह ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पर जो है सही जवाब बनता है, यानी कि असत्य कथन है। वहीं पार्ट सी का जो विंध्य भाग था इसको मध्य प्रदेश में आपका मिला लिया गया। देखिए यहाँ पर पार्ट बी ही जो है आपका टाइप करने के लिए बोला गया था, लेकिन कभी-कभी जो है टाइपिंग में भी आपकी मिस्टेक हो जाती है, तो यह पार्ट बी ही जो है आपका यहाँ पर आएगा। अगर इसको भी हम गलत मान ले तो हमारा दो ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाएंगे, तो इसलिए हमारा क्वेश्चन ही जो है यहाँ पर गलत हो जाएगा। इसलिए जो हमारा ऑप्शन सी है यहाँ पर सही जवाब बनता है कि राजस्थान के कोटा जिले की तहसील जो सिरोंज तहसील तो सिरोंज तहसील थी, इसको मध्य प्रदेश के राजगढ़ में न मिलाकर मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में आपकी जोड़ी गई थी। तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन यहाँ से जुड़ी, इससे जुड़ी जानकारी देख लीजिए कि सन उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग की अनुशंसा पर सन उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश की सीमाओं में अनेक परिवर्तन आपके किए गए थे। मध्य प्रदेश के गठन के संबंध में विकल्प अ, ब और द पूर्णतः सही है, जबकि राजस्थान के कोटा जिले की सिरोंज तहसील को मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में आपका शामिल किया गया था। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश सरकार ने प्रदेश का दसवां संभाग किसे बनाया है? तो यह बनाया गया नर्मदापुरम को। सॉरी नर्मदापुरम नहीं, जो शहडोल है वह मध्य प्रदेश का आपका दसवां संभाग बना है। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी।
मध्य प्रदेश सरकार ने वर्ष 2008 में प्रदेश के दसवें संभाग के रूप में शहडोल का आपका विधिवत शुभारंभ किया। यह एक अनोखा संभाग होगा जो चार पिछड़े आदिवासी जिलों यथा शहडोल, उमरिया, अनूपपुर तथा डिंडोरी के विकास की नई इबारत आपकी लिखेगा। तो देखिए शहडोल जिले का सॉरी शहडोल संभाग का आपका गठन कब हुआ है? तो 2010 में इसको जो है आपका सॉरी 2008 में मध्य प्रदेश का दसवां संभाग आपका बनाया गया और इसके अंतर्गत जो है आपके चार जिले सम्मिलित किए गए। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि वर्तमान में मध्य प्रदेश कुल कितने संभाग में आपका बटा हुआ है। तो वर्तमान जो हमारा मध्य प्रदेश है दस संभाग में बटा हुआ है। तो देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। पूर्व में मध्य प्रदेश नौ संभाग में आपका बटा हुआ था, लेकिन जो है अब इसमें दस हो गए, क्योंकि दसवां संभाग शहडोल का आपका 2008 में बना दिया गया था। हालांकि प्रदेश सरकार ने ग्यारहवां संभाग छिंदवाड़ा को बनाने की घोषणा भी की थी, लेकिन उसे न बनाकर होशंगाबाद संभाग में ही बैतूल जोड़ बैतूल जिले को जोड़कर उसका पुनर्गठन जो है आपका कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि होशंगाबाद संभाग का नया नाम क्या रखा गया है। तो होशंगाबाद संभाग जिसके अंतर्गत आपके जो है तीन जिले आते हैं, कौन कौन से आते हैं? हरदा आता है, बैतूल आता है और एक आपका खुद होशंगाबाद आता है। तो इस संभाग का नाम बदलकर जो है आपका नर्मदापुरम संभाग कर दिया गया है। साथ ही जो होशंगाबाद जिला है इसका भी जो नाम परिवर्तित करके आपका नर्मदापुरम करने की घोषणा प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा की गई थी। साथ ही यहाँ पर जो है एक बाबर घाट करके एक जगह थी, उसका नाम बदलकर यहाँ पर बलराम घाट कर दिया और बाबरी ग्राम का नाम बदलकर यहाँ पर बलराम ग्राम जो है आपका कर दिया गया था। तो इससे भी जुड़ी जानकारी आप करंट के तौर पर याद रख सकते हैं। तो देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। मध्य प्रदेश सरकार ने वर्ष 2008 में होशंगाबाद संभाग में एक और जिला बैतूल को जोड़कर उसका पुनर्गठन करते हुए जो है नया नाम नर्मदापुरम कर दिया गया है और इसका जो मुख्यालय है होशंगाबाद ही आपका होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश का नया संभाग नर्मदापुरम आपका किस तिथि को अपने अस्तित्व में आया था। तो देखिए 2008 में तो नर्मदापुरम आपका संभाग बना था, लेकिन यहाँ पर हमें जो है इसकी तिथि बता तो इसका आपका ऑप्शन सी यानी कि 27 अगस्त 2008 को मध्य प्रदेश का नया संभाग नर्मदापुरम जो है आपका बनाया गया था। ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। तो होशंगाबाद, हरदा और बैतूल जिले को मिलाकर बने इस संभाग को बनाने की प्रक्रिया लंबे समय से चल रही थी और इस संभाग का जो मुख्यालय है वह आपका होशंगाबाद ही होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि 1 नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश का जब गठन हुआ था तो उस समय कितनी रियासतों को जो है इसका इसमें आपका मिलाया गया था। तो जो 79 रियासतें थी आपकी उस समय जब मध्य प्रदेश का गठन हुआ तब मध्य प्रदेश में आपकी मिलाई गई थी। कुल 79 रियासतें मिलाई गई थी, जिनमें जो आपका जो स्टेट बी था उसमें जो है आपकी 26 रियासतें, विंध्य प्रदेश में यानी कि स्टेट सी था उसमें आपकी 38 और सीपी एंड बरार यानी कि स्टेट ए में जो है आपकी 15 रियासतें यहाँ पर मिलाई गई थी। और इस प्रकार कुल मिलाकर आपकी 79 रियासतें उन्नीस सौ छप्पन में जब मध्य प्रदेश का गठन हुआ था तब इसमें मिलाई गई थी।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश के कितने जिले एक से अधिक राज्यों की सीमा को आपको स्पर्श करते हैं। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है मध्य प्रदेश के छः ऐसे जिले हैं जो कि दो राज्यों के साथ साथ जो है आपकी सीमा यहाँ पर स्पर्श करते हैं। उनके नाम इस प्रकार है। पहला है आपका सिंगरौली जिला, जिसकी सीमा आपकी जो है उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ से लगती है। बालाघाट की बात करें तो इसकी जो सीमा है आपकी छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र से लगती है। झाबुआ की बात करें तो इसकी जो सीमा है आपकी गुजरात और राजस्थान के लग, राजस्थान से लगती है। मुरैना और शिवपुरी की बात करें तो इसकी जो राजधानी आपकी उत्तर प्रदेश और राजस्थान से लगती है। वहीं अलीराजपुर की बात करें तो इसकी जो सीमाएं आपकी महाराष्ट्र और गुजरात राज्य से लगती है। तो यह मध्य प्रदेश के छह ऐसे जिले थे जिनकी जो सीमाएं हैं दो राज्यों को आपकी स्पर्श करती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्न में से सबसे कम जिले किस संभाग में आते हैं। चार ऑप्शन है चंबल, सागर, जबलपुर या इनमें से कोई नहीं। तो जो चंबल संभाग है आपका, इसके अंतर्गत इन दिए गए ऑप्शंस में सबसे कम जिले आपके आते हैं। ऑप्शन ए जो है यहाँ पर आपका राइट आंसर बनता है। इसके अंतर्गत जो है आपके तीन जिले आते हैं, मुरैना, श्योपुर और भिंड जो जिला है आपका चंबल संभाग के अंतर्गत ही आता है। साथ ही नर्मदापुरम जो संभाग है इसमें भी आपके तीन जिले आते हैं, हरदा, होशंगाबाद और बैतूल। लेकिन यह ऑप्शन में हमें चंबल दिया गया था, इसलिए हमारा जो चंबल संभाग है वह राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन है चंबल संभाग का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। चार ऑप्शन है, मुरैना जिले में, ग्वालियर जिले में, भिंड जिले में या रीवा जिले में। तो इसका ऑप्शन ए या सॉरी ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर बनता है। ग्वालियर जिले में जो है आपका चंबल का जो है मुख्यालय स्थित है। चलिए देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन के अगस्त 2013 में गठित मध्य प्रदेश का इक्यावनवां जिला आगर मालवा मूलतः किस जिले से पृथक करके बनाया गया था। तो यह जो मध्य प्रदेश का आपका इक्यावनवां जिला बना आगर मालवा, मध्य प्रदेश के शाजापुर जिले से जो है आपका अलग करके बनाया गया था, बनाया गया। और कब बनाया गया तो यह आपका 16 अगस्त 2013 को जो है इसका आपका गठन हुआ था। डेट हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनती है। साथ ही यहाँ पर आगर मालवा में एक जगह है जिसका नाम है सुसनेर, वहां पर जो है विश्व का प्रथम गो अभ्यारण्य भी आपका जो है स्थापित किया गया है। साथ ही एक महत्वपूर्ण जानकारी और यहाँ पर बता देते हैं कि मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश के चौदह जिलों से होकर जो है आपकी कर्क रेखा गुजरती है। लेकिन जब इस आगर मालवा का गठन हुआ गठन नहीं हुआ था उसके पहले जो कर्क रेखा थी शाजापुर जिले से होकर गुजरती थी। लेकिन जब मध्य प्रदेश के सॉरी शाजापुर से आगर मालवा का जो है आपका गठन हो गया तो उसके बाद जो है वह जो कर्क रेखा है आपके आगर मालवा जिले से होकर गुजरने लगती लगी है। तो इसलिए यहाँ से भी क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है। देखते हैं हमारा यहाँ पर अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन अट्ठाईसवें नंबर का है कि वर्ष 2008 में मध्य प्रदेश के दो नए जिले कौन से गठित किए गए थे। तो यह आपके बनाया गया था सिंगरौली और, और अलीराजपुर। या जो आपके जो दो नए जिले हैं 2008 में बने थे। सिंगरौली जो जिला है आपका बना था 24 मई 2008 को, वहीं जो अलीराजपुर जिला है आपका बना था 17 मई 2008 को। और जो अलीराजपुर जिला है यह आपका मध्य प्रदेश का उनपचासवां जिला है, वहीं सिंगरौली जो है आपका मध्य प्रदेश का पचासवां जिला है। देख लेते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि विभाजन के बाद मध्य प्रदेश राज्य की सीमाएं कितने राज्यों के साथ मिलती है? तो इसकी जो सीमाएं हैं आपकी पांच राज्यों के साथ मिलती है। कौन कौन से राज्य है? तो आपका उत्तर प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, महाराष्ट्र है, गुजरात है और राजस्थान है। इन पांच राज्यों से जो है मध्य प्रदेश की सीमाएं आपकी लगती है। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन कि वर्ष 1998 में मध्य प्रदेश में बनाए गए जिलों की संख्या कितनी है? तो इसकी जो जो जिलों की संख्या है आपकी 16 है। तो देखिए 1998 में मध्य प्रदेश में कुल जिलों का जो गठन किया गया था वह आपके 16 जिले बनाए गए थे। 10 जिले जो है आपके बी आर दुबे समिति की सिफारिश पर बने थे, वहीं 6 जिले जो है आपके सिंह देव समिति की सिफारिश पर बने थे। तो इसी के साथ हमारा जो आज का मध्य प्रदेश का पुनर्गठन जिले एवं संभाग से संबंधित जो पार्ट वन था, यह वीडियो है यहीं पर समाप्त होता है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। Thank you very much.